सबी बच्चे एक बार जल्ली से आ चाहिए और जल्ली से अपने सभी दोस्तों को बला लीजे और चलिए क्लास को हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं तो आज का जो हमारा यहाँ पर टॉपिक रहेगा वह एपेंडिक्यूलर स्केलेटन यानि उपांगी कंकाल और जो में कमेंट देख लो तब तक आप लोग सब बच्चे जल्ली से मुझे यहाँ पर बताओ ऑडियो और वीडियो ठीक है या फिर नहीं है ठीक है वेरी गुद इबनिंग वेरी गुद इबनिंग नमस्ते नमस्ते अच्छा कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम आज फर्स्ट क्ल क्लास है ओके तो कोई दिकत वाली बात नहीं है जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनका कल जो टॉपिक था वो छूट गया है एक्जेल इसकलेटन तो आप लोग एक बार उसको यहाँ पर पढ़ लेना ठीक है बाकि अगर आप आज से भी क्लास करते हैं तो भी कोई दिक सक्स crisis के बारे में बात करते हैं जब कभी भी के कलर शेंज कर लेते हैं इसका को यह बात पता है कि जो भी हमारा कंकाल है उसमें 206 हड्डियां होती है यह तक तो मैंने आपको बता दिया था 206 हड्डियां होती है पर आप लोगों को साथ में यह भी यहां पर ध्यार में रखना है कि 206 हड्डियां है लेकिन उसके साथ ही दो भागों में इसको हम बाटते हैं और जो पहला होता है उसे हम कहते हैं एक्जियल इसकेलेटर जो कि कल मैंने आप लोगों को पढ़ाया था यानि अक्षिय कंकाल कौन सा अक्षिय कंकाल ठीक है और दूसरे नंबर पर आता है यहां पर हमारा एपेंडिक्यूलर एपेंडिक्यूलर इसकेलेटर जहां पर आप सब पढ़ेंगे हिंदी में उपांगिय कंकाल ठीक है तो इस चीस को यहां पर ध्यान में रखेंगे तो एक तरफ हो गया हमारा इहां पर एक्जियल इसकेलेटर और दूसरे तरफ हमारा हो गया इहां पर उपांगिय कंकाल जिसको हम सभी एपेंडि तो जो हमारा एक्जल स्क्लिटन होता है उसमें कुल कितनी हडिया होती है तो 80 हडी होती है 80 पॉन्स होती है ठीक है और यह कल की च्लास में लूगों ने पढ़ लिया है तो आज हम बात करेंगे बाकी बचे हुई 226 हडियों के बारे में ठीक है तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं नमस्ते नमस्ते वेरी गुड इवनिंग मैं मेरा नाम नहीं लेते हो नाम देखो बेटा ऐसा है कि मैं पढ़ाती रहती हूं जो कमेंट सामने आ जाता है वह पढ़ देती हूं ठीक है तो इसलिए रहा घुसा मत वा करो नाहीं निराश होने की ज़ तो अपेंडिक्यूलर को हम लोग यहां पर अब स्टार्ट करते हैं अपेंडिक्यूलर की अगर हम बात करें तो सबसे पहली बात कि हमें क्या-क्या चीज़ें यहां पर पढ़ने होगी अपेंडिक्यूलर में हमको पढ़ना है यहां पर अपने हाथों की हड़ी अपने पै और होती है उनके वारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे तो सभी तैयार है 126 हड्य चलो ओके बच्चो मेरा तो कभी भी नहीं लेते हैं अरे क्यों परेशान हो रहे हो ठीके रिलेक्स रिलेक्स ठीके थांक रिटीके थांक रहे तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि अगर हम इस पूरे इसकेलेटन सिस्टम को देखते हैं तो इसको दो तरीके से हम बाठते हैं पहला होता है अक्षिय कंकाल जिसको हम सभी एक्जियल इसकेलेटन कहते हैं जिसमें असी हड्डिया यहां पर होती है ठीक है और दूसरे न ठीक है तो सबसे पहले जब कभी भी हम उपांगी कंकाल के बारे में बात करते हैं तो उसको भी हम दो तरीके से बात करके यहां पर पढ़ते हैं सबसे पहले आता है limbs, limbs को क्या कहा जाता है, पाद कहा जाता है और दूसरे नंबर पर आता है girdles जिसे हम मेखलाओं के नाम से यहाँ पर जानते हैं, तो सबसे पहले समझेंगे कि उपांगी कंकाल यानि कि टोटल अगर हम यहाँ पर देखें, तो हमें कितनी हड्डियों के बा करके यहां पर पढ़ेंगे पहला जो नंबर आएगा वो है लिम्स अब लिम्स क्या होते हैं पाद क्या होते हैं तो देखें लिम्स के अगर हम बात करें तो जो हमारे हाथ और पैर होते हैं उन्हीं को हम सभी लिम्स यानि की पाद की नाम से यहां पर जानते हैं ठीक है अगर हम अपने हाथों के बारे में बात करते हैं तो हाथों को क्या कहा जाता है फोर लिम्स कहा जाता है यानि अग्रपात जो हमारे हाथ हैं उनके बारे में यहां पर बात हो रही है जबकि जो हमारे पैर होते हैं उनको किस ताम से जाना जाता है हिंड लिम्स यानि पश्चपात के नाम से यहाँ पर जाना चाता है, यानि लेग, पैर के नाम से यहाँ पर इसको जाना चाता है, तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान में रखेंगे, ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर नौर्मली तोर पर देखें, तो जो appendicular skeleton होता है, उसमें सबसे महत्वपुर्ण भाग आता है लिम्स, और लिम्स का क्या मतलब होता है पाद, यानि हाथ और पैर, और हाथ और पैर को हम क्या कह सकते हैं, हाथों को हम क्या कह सकते हैं, फोर लिम्ब, और पैरों को क्या कहेंगे हम यहाँ पर हिंड लिम्ब, जिसको हिंदी में हम सभी पश्च पाद के नाम से यहाँ पर जानते हैं, ठीक है? अब next point की ओर हम यहां पर बढ़ते हैं, सबसे पहले हम अपने एक हाथ के बारे में यहां पर बात करेंगे, किसके बारे में? सिर्फ एक हाथ के बारे में हम लोग यहां पर बात करेंगे, ठीक है? तो हमेशा ध्यां रखना कि अगर एक हाथ या एक पैर के तीस हड़ियां देखने के लिए मिलती है तो अगर मैं कहूँ कि मेरे एक हाथ में कितनी हड़िया है तीस हड़िया है मेरे दूसरे हाथ में कितनी हड़िया है तीस हड़िया है तो दोनों हाथों को मिला करके कितनी हड़ियां हो गई साथ हड़ियां हो गई कित्ती हो गई यहां पर decisions यहां पर हो गई, यानि अगर मैं एक हाथ के बारे में बात करूँ, तो एक हाथ में 30 हड़ी, दूसरे हाथ में 30 हड़ी, तो टोटल मेरे दोनों हाथों को मिला करके 60 हड़ी हो गई, इसी तरीके से अगर मैं अपने पैरों के बारे में बात करती हूँ तो मेरे एक पैर में 30 हड़ी पाई जाती है दूसरे पैर में 30 हड़ी पाई जाती है तो दोनों पैरों को मिला करके कितनी हड़ी हो गई 60 हड़ी यहाँ पर हो गई खिक है, तो इसका यह मतलब हुआ कि दोनों हाथ और दोनों पैरों को मिला करके कितनी हड़ी हो जाएंगी, तो लिखो यहाँ पर, कि 120 हड़ीयां यहाँ पर हो जाएंगी, कितनी हड़ी हो जाएंगी, 120 हड़ीयां यहाँ पर हो जाएंगी, क्योंकि हमेशा ध्यान रखेगा कि प्रतेक पाद में सिर्फ 30 हड्डियां होती हैं. Each limb has 30 bones. तो एक हाथ में 30 हड्डी, दूसरे हाथ में 30 हड्डी, एक पैर में 30 हड्डी और दूसरे पैर में 30 हड्डी. तो टोटल 120 हड्डियां यहाँ पर हो गई. तो बची हुई जो 6 हड्डियां होंगी, वो यहाँ पर होंगी. तो अब आपसे प्रश्ट कैसे पूछा जाएगा? प्रश्ट पूछा जाएगा कि दोनों हाथ और पैरों को मिला करके कितनी हड्डियां होती हैं. आंसर क्या बना? 120 हड्डी होती है. फिर पुछेगा आपके एक हाथ में कितनी हड्डियां होती है आंसर करना 30 हड्डी होती है आपके एक पैर में कितनी हड्डियां होती है तीस हड्डियां होती है ठीक है और अगर हम बात करते हैं मिखलाओं के बारे में गिडल्स के बारे में तो यहाँ पर कितनी हड्डी होती है 6 हड़ी होती है और इन सभी को मिला करके उपांगिय कंकाल यानि एपेंडिक्यूलर इसकलेटन यहां पर बनता है जहां पर आप देखोगे 126 हड़ियां टोटल आपको यहां पर दिखाई देती है ठीक है बात समझ आ गई है कोई दिक्कत तो नहीं है यहां पर है ओकी क्लियर इसक ओके अब न ehkä क्यों उत्यों कि और यहां पर बड़ते थे हैं और सब करते हैं हम सब नाम यहां पर क्या क्या होता है तो सबसे पहले अच्छा मिस्टर तुमको तो आज रहे गए तो सबसे पहले तो भई हाए हलो कर देते हैं सबी बच्चे इनको हाए हलो कर दो ठीक है और सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर एक हड़ी के बारे में पहले सबसे पहले हम एक सोल्टर है यह वाला हिस्सा ठीचेट सब छोड़ दो copy pen इस तरफ देखो मेंड़ी तरफ देखो और यहां पर अपने हाथ को महसूस करूँ यहां से एक हड्डी शुरू हो रही है आपकी पूहनी तक जा रही है आपकी फूलि तक यहां पर जा है एक हड़ी यहांपर है और यह जो एक हड़ी आपको यहां पर देखने के लिए मिल रही है एक हड़ी सिर्फ आपको हापर देखने के कहां से कहां तक पाई जाती है? तो आंसर करना कि हमारा shoulder से निकल करके या हमारी जो कुहनी होती है, जो हमारा elbow होता है, वहां तक यह होती है. और इसे हम क्या कहते हैं, humorous के नाम से यहाँ पर जाते हैं. ठीक बच्चों, clear यहाँ तक? अब next point कि और यहाँ पर बढ़ते हैं. जब हम अपने elbow को, यानि अपनी कुहनी को यहाँ पर देखेंगे, तो हमारी जो कुहनी होती है, उससे हमारी कलाई, यानि कि जो हमारी rust होती है, जो हमारी कलाई होती है, यहां से लेकर के यहां तक, ठीक है, हमारी जो कलाई होती है, उसके बीच में कितनी हड़ियां पाई जा है और उनके नाम क्या है उनके नाम है Allianis और तो कई पर आपके एक्जाम में को देखते हैं यानि अपने रिस्ट को और अपने और को देखते हैं तो उसके बीच में हमको यह दो हड़ी यहां पर दिखाई देती हैं और इन दोनों हड़ीयों का नाम है रेडियस और अल्ला और यहां हाथों में पाई जाती है ठीक है प्लियर है अदर चलो अब next कि और हम यहां पर बढ़ते हैं नैक्स और हमारे हाँ पर पॉइंट बनेगा उसको हम यहां पर देखेंगी अब हम आ जाएंगे अपनी हाँ पर गलाई में अब हमको देखने के लिए मिलेंगी और उनका क्या यहाँ पर नाम होगा तो आसा करना कि जो हमारी कलाई में हड्डी होती है उसे हम कारपस के नाम से जानते हैं और यह टोटल आठ हड्डियां होती है और यहाँ के हड्डियों की एक विशेश्टा यहाँ है कि यहाँ काफी चिप आज से अगर पूछा जाता है कि रिस्ट बोन किसे कहते हैं कलाई की हड्डियों को हम किस नाम से जानते हैं तो आंसर करना कारपस और कलाई में कितनी हड्डियां होती है तो आंसर करना छोटी-छोटी सी 8 हड्डियां 8 बोन्स यहाँ पर पाई जाती है ठीक है? ओके? अब आगे बढ़ते हैं, जब हमारी कलाई खतम होगी, तो कलाई से हम आगे बढ़ेंगे, कलाई से हम सभी यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, तो जहां से उंगलिया शुरू होती हैं और कलाई है, तो उंगलिया जहां से शुरू हो रही हैं और कलाई है, उसके बीच की जगह को क्या क कहते हैं हथेली क्या कहते हैं इंग्लिश में पाल्म कहते हैं हिंदी में हथेली कहते हैं तो अब यहां पर पॉइंट आता है कि हथेली में जो हड्डियां होती हैं उनको हम किस नाम से जानते हैं और आंसर आपको करना है कि मेटा कार्पस के नाम से इसको हम जानते हैं किस नाम और यहाँ पर कितनी हड्डियां होती हैं तो आसा करना पांच हड्डियां यहाँ पर होती हैं. कितनी हड्डियां? पांच हड्डियां यहाँ पर होती हैं. तो फटाफर्स इसको नोट कर सकते हैं आप सबी? हाँ ठीक है मेटा कारपर्स इसके यहाँ पर पहते हैं. में नेल्स भी हड़ी होती है कि नहीं, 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 नहीं को हम हड़ी नहीं मानते, ठीक है? चले. अब आगे हम यहाँ पर next point की ओर बढ़ते हैं. Next, जैसे ही हमारी हथेली खतम, जैसे ही हमारी यहाँ पर पालन खतम, हमारी उंगलिया यहाँ पर श्चुरू हो जाती है और उंगलियों की अगर हम बात करें, तो उंगलियों में जो हड़ियां पाई जाती हैं, उनकी अगर हम चल्चा करें, तो उन्हें क्या कहा जाता है? Falanges कहा जाता है. क्या कहा जाएगा? Falanges कहा जाता है. और इन की संख्यों की अगर हम बात करें तो 14 इसकी संख्या होती है. यानि 14 इनकी संख्या होती है. एक जिस और आप लोगों को यहां पर ध्रहान में रखना है कि जो Falanges होते हैं उनको हम सभी digit bones भी कहते हैं, digits bones भी कहते हैं, digit, अस्थियां भी हम इसको यहाँ पर कहते हैं, तो अब यहाँ पर बात आएगी, कि इसको हम digit bone क्यों कह रहे हैं, आप सभी ने digit शब्द तो सुना होगा, जब आप कभी math पढ़ते हो, तो कहते हैं कितने digit में हैं, यहनी क्या हो गया यहाँ पर उसके पास कोई पत्थर है या कोई वस्तू है, तो वह कैसे बोलेगा, कि कितना है, एक है, कितना है, दो है, कितना है, तीन है, और इसी तरीके से counting करना शुरू हुआ, तो इसी वजह से जो हमारी उंगलिया होती हैं, उसी को हम सभी digit के नाम से भी जानते हैं, तो कई बर fingers bone, उंगली में जो हड्डियां पाई जा रही हैं, उसी को हम सभी phalanges के नाम से यहां पर जानते हैं, ठीक है, clear है यहां तक, बास समझा गई, चलो, तो यहां पर अब total count करते हैं, ठीक है, तो पहला क्या हो गया, humorous 1 है, radius और अलना 2 है, carpus 8 है, metacarpus 5 है, और यहां पर आप देखेंगे कि जो उंगलियों की हड्डियां है, वह 14 है, तो total कितनी हड्डी हो गई यहां पर, total कितनी हड्डी हो गई यहां पर, बताईए फटा फर से, एक बच्चा के रहे हैं, एक और एक 11, अच्छा ठीक है, ठीक है, पूरा मिला के 30 हो गए हैं, ठीक है, बहुत हाथ में 30 हड्डियां यहां पर होती हैं, ठीक है, तो बिल्कुल ऐसे ही, दूसरे हाथ के अगर हम बात करें, तो दूसरे हाथ में भी 30 हड्डियां होती हैं, तो दोनों हड्डियों को मिला के 60 हड्डी हमारे दोनों हाथों की हो गई, लेकिन ज्यादा तर आप से question यही पू होना चाहिए, ठीक है, clear है, चलो, अब next point की ओर हम यहां पर बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे अपने पैरों की हड्डी के बारे में, किसके बारे में, पैरों की हड्डी के बारे में, जब कभी भी हम पैरों की हड्डी को देखते हैं, तो जैसे अगर आप इसे देखें, तो पैरों की हड्डी के बारे में हम study करते हैं, जब इसके पैर निकाल लेते हैं, तो पैरों की हड्डी के बारे में अगर हम चर्चा करते हैं, तो सबसे पहले वहाँ पर भी आप देखेंगे, कि 30 हड्डियां हमको देखने के लिए वहाँ पर मिलेंगी, कितनी हड्डियां कुछ बच्चे कह रहे हैं कि दातों को नहीं, दातों को हम सभी इसमें count नहीं करते हैं, क्योंकि जो origin होता है, वह अलग अलग यहां पर होता है, जो उत्पत्ती होती है, वो दोनों अलग होती है, दातों की उत्पत्ती अलग है, और जो कंकाल तंत्र है, उसकी उत्पत्ती अल कर रहे हैं तो सबसे पहले hips के side से यानि अगर आप नौर्मे तोर पर देखो तो जो आपका hips का side होता है यानि नितंब का 27 शुरू होती है वही से हमारी study यहाँ पर शुरू होगी ठीक है तो सबसे पहले start करते है हम लोग यहाँ पर चलो सबसे पहले जो हड़ी आपको यहाँ पर दिखाई देती है वह कौन सी कहलाती है फीमर यहाँ पर कहलाती है कौन से दिखाएगी देगी सबसे पहले फीमर यहा घुटने के उपर तक का, जो इतना हम पर दिखाई दे रहा है या कौनसी होगी, femur कहलाई जाती है और इनकी संख्या की अगे हम यहां पर बात करें तो इनकी संख्या कित्ती होती है तो आंसर करना एक होती है. क्या होती है? साथ में यहां पर लिख लिजिए, this is the largest and longest and strong bone यहा strong bone यह होती है हिंडी में अगर हम बात करें तो सबसे लंबी या जिसको आप कह सकते हैं तो सबसे पहले सबसे बड़ी सबसे बड़ी लंबी और strong यानि मजबूत हड़ी यह होती है अब कुछ जो बच्चे होंगे वो यह कहेंगे कि मैं हमने तो पढ़ा है कि जो जबड़ा होता है वो सबसे मजबूत हड़ी होती है अब कुछ टीचर्स यही पढ़ाते है ठाकूर यह पैर मुझे दे दे नहीं अभी रुक जब पढ़ा दू उसके बाद ले जाना ठीक है तो देखो सबसे पहले आपको यह समझना होगा यहाँ पर कि कुछ लोग पढ़ाते हैं कि जबड़ा सबसे मजबूत हड़ी होती है पर वो गलत है अगर आप जबड़े के बारे में बात करेंगे तो वहां की जो muscles होती है, वहां सबसे strong होती है, सबसे मजबूत होती है ठीक है? अगर आप अपने femur के बारे में बात कर रहे हो, thigh bone यानि जांक की हड़ी के बारे में बात कर रहे हो तो हमेशा ध्यान रखना कि या मजबूत होती है, लंबी होती है, स्ट्रॉंग होती है और सबसे बड़ी होती है क्यों? क्योंकि अगर आप अपने एक्जिल इस्कलेटन के बारे में बात करते हो यानि अक्षी कंकाल के बारे में अपने धड़ के बारे में बात करते हो तो उसका पूरा का पूरा जो वजन है वह कौन उठा रहा है आपकी थाईस उठा रहे हैं आपका जो जांग होता है वो उसको बहुत मजबूती से वियर करके रखता है वहन करके रखता है मतलब strong तरीके से balance बना करके रखता है ठीक है तो इस चिसको यहाँ पे ध्यान में में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, गैरा, बारा, तेरा और चौदा, तो किती हड्डिया हो गई, किती हड्डिया हो गई, चौदा ही तो है, ठीक है फिर, चलो, अब next point की और हम यहाँ पर बात करते हैं, ने इसको हड्डी नहीं मानते, चलो, अब next point की और हम यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, कुछ बचे कह रहे हैं कि एक फिंगर में तीन है, ठंब की अगर आप बात करो तो यहाँ पर दो हड्डी आपको दिखाई देंगे, ठीक है, तो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, गैरा, बारा, तेरा और चौदा, यह लाइनिंग के उपर मत जो, यह तो फोल्डिंग की वज़र से यह लाइनिंग बन गई है, ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, चले, अब नेक्स्ट की और हम यहाँ पर बढ़ते हैं, अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि फीमर तो हमने पढ़ लिया, अब हम प बात करते हैं, तो सबसे पहले आपको समझना होगा कि घुटने को हम पटेला कहते हैं, और यहाँ पर आपको एक ही हड़ी दिखाई देती है, जिसको हम नी कैप के नाम से जानते हैं, ठीक है, हिंदी में इसको हम क्या कहेंगे, घुटने की कटोरी, घुटने की कटोरी भी ह इसको यहां पर कहते हैं तो जिस तरीके से अगर हम फीमर के बात करते हैं तो जो फीमर है वह थाई-बॉन याणि जांग की हड़ी कहलाए-जाती है बिलकुल वैसे ही अगर हम पटेला के बारें बात करें तो उसे नी-कप यानि घुटने की कटोरी या हड़ी के रूप में यहां पर जाना जाता है जिसका नाम है पटेला और इसकी जो संख्या होती है वह एक यहां पर होती है ठीक है बच्चों प्लियर है यहां तक बास समझा गई चलो अब घुटने के नीचे हम आते हैं घुटने से लेक क्वंचा और चलू मैं यहां पर दिखाती हूं अगर आउप यहां पर देखो अगर आप यहां पर देखो तो आपको दो घुटने के तरफ आप आऊगी तो तो ये जो दो हड्डियां होती है, इनका क्या-क्या नाम है? तो इनका नाम है fibula and tarsal और यहाँ पर आपको दो हड्डियां दिखाई देती हैं, ठीक है? तो अगर आप घुटने से नीचे की तरफ जाएंगे और जो हमारी एडियां होती हैं, यानि जो हमारा एंकल होता है, उन्हें दोनों के बीच में आपको दो हड्डियां दिखाई देती हैं, जिसका नाम है fibula और tarsal, ठीक है बच्चों, clear है यहाँ तक? अब हम यहाँ पर कहाँ पर पहुंच गए? अब हम पहुंचे यहाँ पर अपनी एडियों के पास, अब हम कहाँ पर पहुंचे? जो हमारी एडिय है ना, ठीक है? जहाँ पर लड़िकियां पायल पहनती हैं, ठीक है? और कई बार काला धागा वगरा भी पहना जाता है, तो जब उसके बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं, जब हम अपने उस ankle को देखते हैं, यानि अपनी जो area होती है, यहाँ ज़्यादा ही लिख दिया मैंने, यह यहाँ तक की है, यह यहाँ तक की है, ठेके tibia और fibula, अब हम यहाँ पर अपने एडी के बारे में बात करते हैं, एडी के अगर हम बात करें, तो एडी होती है tarsals, जिनको क्या कहा जाता है, ankles के नाम से यहाँ पर जाना जाता है, ankles, bones, यह जिसे आप कहा सकते हो, एडी की हड़िया, मैं फिर से एक बार आप लोगों को यहाँ पर बता देते हूं, देखो, जब कभी भी हम अपने घुटने से नीचे चाते हैं, एडियों के पास, तो एडियों को कहा जाता है tarsals, मा की हड़ियों को क्या कहा जाता है tarsals, जब कि अगर हम घुटने, और जो tarsals है उनके बीच में हम देखे तो उन्हें हम कहते है tibia और fubula, शायद मैंने नाम गलत पढ़ दिया होगा, ठीके दिखा और fubula, यह दो हड़िया आपको यहाँ पर दिखाई देंगी, एडियों के अगर हम बात करते हैं, तो एडियों को हम सभी यहाँ पर tarsals के नाम से यहाँ पर जानते हैं, तो बटा, शायद मैंने बोलना यहाँ पर है गया था, फिर से इसको correct कर लो अपनी notebook में, मैंने आप को क्या बता है, घुटने की अगर हम बात करते हैं, तो घुटने में पटेला, एडि की अगर हम बात करते हैं, तो टार्सals, लेकिन अगर घुटने और एडि के बीच में जो दो हड़िया पाई जाती है, दो हड़िया यहाँ पर पाई जाती है, ठीक है, उनको यहाँ पर क् और ये वाल रबा हाद गोटना जिसको आप पटेला करें और यह जो एडी जो हड़ी है आपकी वह क्या क्राहएगी टार्सल यहां गर्ट कर लेना जरने कुछ था यहां पर आपकी तोिक हूं लिचण कर दया ना सब्सक्तर का क्या देखोगे कि कलाई में 8 हड़ी है पूहनी में हड़ी नहीं है यहां से जब मीचों उतर रहे हैं और यहां से जब उपर जा रहे हैं तो यहां पर जॉइंट एक बन रहा है एक हिंज जॉइंट बन रहा है जो कि बढ़ाऊंगी लेकिन यहां पर अलग से कोई हड़ी नही अब next point के और यहाँ पर बढ़ते हैं next और हमारे हाँ पर point आता है वो है हमारा toe toe मतलब क्या होता है हमारा पंजा अगर हम पंजे के बारें बात करें तो पंजे में यानि हमारा जो एड़ी है वो खतम हुई अब एड़ी के बाद हम आगे बढ़े तो उंगलियां आती है लेकिन एड़ी और उंगलियों के बीच का जो जगा है उसको क्या कहा जाता है toe यानि पंजा कहा जाता है और पंजे की अगर हम बात करें तो वहाँ पर आपको 5 हड़ियां दिखाई देती हैं जिसका क्या नाम होता है मेटा टार्स उनको यहाँ पर कहा जाता है और जो मेटा टार्स होती है उसी को हम क्या कहेंगे toes, bones यहाँ पर कहते है यानि पंजे की हड़ियां पंजे की हड़ियां उनको यहाँ पर कहा जाता है ठीक है बच्चों? ठीक है? ओके? चलिए अब next point के और हम यहाँ पर बढ़ते हैं, अरे कोई किसी को टांग वांग मत दो, पढ़ाई पर ध्यान दो, ठीक है, अब next point के और हम यहाँ पर बढ़ते हैं, next अब हम यहाँ पर अपने पैरों की उंगलियों के बारे में बात करते हैं, और जो पैरों की उंगलियां होती हैं, वह भी कितनी होती है, 14 होती है, कितनी होती है, 14 यहाँ पर होती है, जिसको हम digits bone या फिर उंगली की हड़ियों की रूप में यहाँ पर जानते हैं, तो अगर आप सबी इनको total करो, तो total कितना आएगा, अगेर 30 हड़िया, 30 bones, तो फटाफर से इसको note कर लीचे, ठीक है, मैं एक अच्छों, यह दिखाने के चक्कर में थोड़ा सा कई बर होता है, देखो, दिख रहा है, हाँ, यहाँ से आपकी आप पैर शुरू है, जब कभी भी हम अपने यह कुलहे की हड़िया, ठीक है, इसके बाद से जब हम अपने जांग की स्टार्टिंग देखते हैं, तो जब के यहाँ तक पाया जाता है, यहाँ पर जो यह बड़ी से स्ट्रॉंग हड़ि होती है, इसको हम सभी फीमर के नाम से जानते हैं, और हमारे शरीर की, हमारी बोड़ी की सबसे लंबी हड़ि होती है, ठीक है, फीमर के नाम से जानते हैं, एक हड़िया यहाँ पर है, इस एक हुड़ी यहां पर दिखाई देगी, जैसे हम सभी अपने घुटने से नीचे की तरफ जाते हैं अपनी एड़ी के पास यहां बीच में आपको दो हड़ीयां दिखाई देती हैं, देखो proper दिखाई देए दो हड़ीयां इन दोनों हड़ियों का नाम होता है टीविआ और फ्यूगि Влад और यह दो हड़ियां आपको इहां पर दिखाई देती हैं उसके बास हम बात करेंगे यहां पर हमारी एडी के बारे में जो हमारी एडी होती है जिसको हम ankle के नाम से जानते हैं जहां पर पायल या फिर धागा होती हैं और इन्हें tarsals कहा जाता है फिर हम आते हैं अपने पंजे के पास पंजे में जो हड्या होंगी toes bone कहलाएंगी पंजे की हड्या जिसका नाम है metatarsals और उनकी संख्या कितनी है 5 और फिर उसके बाद हम पहुशते हैं यहां पर पैर की उंगलियों के पास और जो पैर के उंगलियां होती हैं वहां कितनी होती हैं 14 होती हैं जिनको फैलेंजिस के नाम से यहां पर जानते हैं तो इस हिसाफ से अगर आप देखो तो कितनी हड्डी हो गई विच्छो 30 हड्डी यहां पर हो गई तो एक हड्डी एक पैर में 30 ह हड्डी तो टोटल कितनी हड्डी हो गई तब आपको आज़ सकरना है साथ हड्डियां यहाँ पर हो गई और यहीं तो मैंने आपको समझाया था कि हर लिम्ब में चाहे वो एक हाथ हो चाहे वह एक पैर हो वहाँपर आपको 30 bones यानि 30 हड्डियां यहाँ पर दिखाई देंगी और दोनों हाथों को मिला के साथ, दोनों पैरों को मिला के साथ और अगर हम अपने चारों लिम्स के बारे में बात करते हैं, चारों पाद के बारे में बात करते हैं तो कितनी होगे यहाँ पर? 120 बीस आईवा समझ ठीक है clear है okay कोई doubt नहीं hadddy होती है बीटा मैंने क्या बताया पाँच होती है अभी तो बताया ठीक है यहाँ तक कोई दिखकत नहीं है कोई परशानी नहीं है नहीं हां तक चलो अब इसके आगे हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्ष हमारा यहां पर पॉइंट आएगा, वो है अब गिर्डल के बारे में हम बात करेंगे, मिखलाओं के बारे में यहां पर बात करेंगे, ठीक है, अब जैसे कि हमारे पास यहां पर हम किस के बारे में पढ़ चुके, हम पढ़ चुके यहां पर अक्षिय कंकाल के बारे म है इसको समझाने के लिए मैं लेकिया थी हुआ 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 है चलो कोई बात नहीं देखो अब यह है आपका यहाँ पर अक्षी कंकाल ठीक है इतना ही तो आपने अक्षी कंकाल में पढ़ा और फिर अभी आपने यहाँ पर एक हाथ के बारे में पढ़ा, दूसरे हाथ के बारे में पढ़ा, तीसरे हाथ के बारे में पढ़ा, और फिर आपने फिर से पैर के बारे में यहाँ पढ़ा, तो अगर हम यहाँ पर अपने अक्षी कंकाल को देखते हैं, तो अक्षी कंकाल सिर्फ इतना है, अक्षी कंकाल सिर्फ इतना ह और इस खुल्हे की हड़ी को खटा दो ठीक है? तो अब हमारपास पैर भी है पर ऐसा नहीं होता ना कि अक्षिय कंकाल अपना अलग जा रहा है और हाथ और पैर अपने पीछे अलग जा रहे हैं हाथ कही ना कही यहाँ पर जुडेगा हाथ कही ना कही इस अक्षिय कंकाल से जुडेगा इसी तरीके से अगर हम अपने पैरों के बारें बात करें तो जो पैर है हमारे वो भी कही ना कहीं किसी जॉइंट से यहाँ पर जुडेंगे हड़ी से आ करके जुडेंगे इसी तरीके से अगर आप इस पैर के बारें बात करो तो ये पैर भी तो कहीं न कहीं यहाँ पर जुडेगा ठीक है? तब ही तो ये हमारा पूरा का पूरा कंकाल तंत्र यहाँ पर बनेगा तो यहाँ पर जब आप देखोगे कि इसे जोडने वाला, दोनों हाथों को आपके अक्षी कंकाल से जोडने वाला, दोनों पैरों को आपके अक्षी कंकाल से जोडने वाला, इसी को हम सभी क्या कहते हैं, गिल्डल, यानि कि मेखलाओं के नाम से यहाँ पर जानते हैं, और य है हड्डियां यहां पर होती हैं आई बास समझ्ज है हैं तो आप किसके बारे में मेखलाओं के बारे में और जब कभी हम्मेखलाओं के बारें बात करते हैं, तो मेखलाएं कित्ते प्रकार की होती हैं? तो आंसर करना दो प्रकार की होती हैं. मेखलाओं की अगर हम बात करें, छे हड्डियों की अगर हम बात करें, तो यहां कित्ते प्रकार की होती हैं? तो आंसर करना दो प्रकार की होती हैं. पहली होती है गिल्डल है वह क्या है और जो पैलिविक गिल्डल है वह क्या है तो देखो पेटा अगर हम अपने हाथों के बारे में बात करें तो जो हमारे हाथ है जब वो हमारे अक्षिय कमकाल से जुड़ेंगे यानि ये वाला हिस्सा ये वाला हिस्सा ये क्या कहलाएगा पैक्टोरल ग हो गया कि जो हमारा प्यर है वो हमारे अक्षिय कंकार से आ कर जुड़ेगा तो जब यहां पर आप डेखोगे यह वाला हिस्था जो ॱॉप के पेरों को अक्षिय कंकार से जोड़ रहा है उसे क्या का जाता है तो सबसे पहले हम सभी बात करेंगे यह सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करेंगे अंश मेखला के बारे में, अब अंश मेखला क्या है, जो आपके हाथों को आपके अक्षी कमकाल से जोड रहा है, उसी को हम सभी क्या कहते हैं, पैक्टोरल गिर्डल या अंश मेखला यहाँ पर कहते हैं, ठीक है, क्लियर है, यहाँ पर bone दिखाई दे रही है, बच्चा एक bone यहाँ दिखाई दे रही है, दूसरी bone आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, जो आप अपने कंधे को अगर आप देखो, तो पीछे की तरफ ऐसे हाथ लगा के देखो, एक चप्टी सी हड़ी, टिकुने आकृती की, यानि इस तरीके से triangle shape की, triangle shape की एक हड़ी आपको पीछे की तरफ यहाँ पर दिखाई दे रही है, विल्कुल इसकी तरह, है ना, तो इसके अगर हम यहाँ पर बात करें, तो इस हड़ी को किस नाम से जाना जाता है, यह आपके एक्जाम में सबसे पहले पुछा जाता है, तो यह पीछे की तरफ हड़ी पाई जाती है, इसको हम सबी, इस capula के नाम से इहाँ पर जानते हैं, किस नाम से, इस capula के नाम से हम इसको जानते हैं, और हिंदी में अगर हम बात करें, तो इसे हम सबी, इस कंधास्थी के नाम से जानते हैं, पर इस capula आप इसको याद कर सकते हो, या फिर आप सभी इसे कह सकते हो, इसे हम shoulder bone के नाम से भी जानते हैं, यानि कंधे की हड़ी के रूप में हम इसको यहाँ पर जानते हैं, और यहाँ दोनों तरफ होती हैं, ठीक है, एक right side में होगी, एक left side में होगी, एक हमारी यहाँ पर हो गई हड़ी, दो हड़िया यहाँ पर हो गई, यह तो पीछे की तरफ से थी, अब आगे की तरफ से हम यहाँ पर देखेंगे, अगर आप इसको आगे की तरफ यहाँ पर देखो, ठीक है, दिख रहा है मेटा सबको, ठीक, तो यहाँ पर आपको एक हड़ी दिखाई दे रही है, एक हड़ी यहाँ पर और जो दूसरी हड़ी है वह यहाँ पर दिखाई दे रही है, दिख रही हैं सभी को, ठीक है, एक यहां पर होगे इन दोनों हड्डियों को हम सभी क्लाविकल बोन के नाम से यहां पर जानते हैं और जो क्लाविकल बोन होता है इसी को हम सभी ब्यूटी बोन के नाम से भी जानते हैं ठीक है सुन्दर्ता वाले हड्डियों के रूप में भी यहां पर जानते हैं और मैं आपको होगा कि खास तोर से लड़के और लड़कियों में दोनों में ही यहां पर हड़ी दिखाई देती है ठीक है और अगर आप किसी एक्टरस को देखते हो या जिसका वजन कम है या जो नॉर्मल है या जो पत्ले के लोग होते हैं या मोडल्स होते हैं उनमें आप सब्सक्राने के या इंहां दी जा गया था उस टाइम पे मतलब मैंने ही दिया था ठीक है एक दो नाम मैंने ही दिये जैसे हेलमेट बॉन्स ब्यूटी बॉन्स पर अब इस पर कोश्चन्स आते हैं और किताबों को भी छकना शुरू हो गया है यह अच्छी चीज है ठीक है लेकिन आप लोगों को यह चल तो यहां तक बात आपको समझा गई तो अगर आप टोटल हड़ी देखें तो कितनी हड़ी हो गई यह टोटल कितनी हड़ी हो गई क्लाविकल दो है और स्कैप्यूला भी दो है तो टोटल कितनी हड़ी हो गई बेटा यहां पर तो देखो चार हड़ीयां हो गई कितनी चार हड्डियां यहां पर होगे तो अगर आपके exam में कभी यहां पूछा जाए कि यहां बताओ कि pectoral girdle यानि अश्मेखला में कितनी हड्डियां होती है तब आप क्या बताओगे कब आपको answer करना है कि चार हड्डियां होती है दो हड़ियां सामने की तरफ होती हैं जिसको beauty bone भी कहा जाता है और साथ में एक नाम और मैं बता दूँ आप लोगों को बच्चो इसे हम सभी collar bone भी कह सकते हैं क्या कह सकते हैं? collar collar हड़ियां भी हम इसे यहां पर कह सकते हैं क्यों? अगर आप shirt पहनते हैं तो shirt अगर आप पहनेंगे तो जो collar आएगा वो यही पर ही आएगा ठीक है? तो इसे हम collar bones भी कह सकते हैं beauty bones भी कह सकते हैं और इसका जो सही नाम है, जो scientific नाम है वहाँ क्या है? clavicle क्या है? clavicle तो इस चीसको ध्यान यहां पर रखेंगे ठीक है? और shoulder bone कीसे कहते हैं? हम scaptula को कहते हैं तो एक, दो, तीन, चार, यह चार हड़ी यहां पर हो गई ठीक है? तो इस चीसको ध्यान रखेंगे आप सभी यहां पर? ठीक है? चलो, अब इसके आगे हम next point की ओर यहां पर बढ़ते हैं अब हम बात करेंगे यहां पर किसके बारे में? जो की श्रेणी मेखला है उसके बारे में हम यहां पर चर्चा करेंगे तो हम लोगों ने यहां पर क्या-क्या पढ़ लिया? तो हम लोगों ने क्या-क्या यहां पर पढ़ लिया? हमने अभी यहां पर वो है हमारा पैक्टोरल गिल्डल हमने यहां पर पढ़ लिया अब हम बात करेंगे यहां पर पैलिविक गिल्डल के बारे में यहीं पैलिविक यानि श्रेणी मेखला के बारे में चलिए अब श्रेणी मेखला यहां पर क्या है तो स्टार्ट करते हैं यहां पर अगर आप इस यह वाली हड़ी आपको यहाँ पर दिखाई देगी, प्रॉपर, एक इधर हड़ी दिखाई देगी, प्रॉपर, जो कि क्या कर रही है, आपके पैरों को आपके एक्जेल इसकलेटन से जोड रही है, पैरी गिरिया बेचारे का, ठीक है, कोई बाती, तो यह हड़ी और दिखाई देगी, जिनको हम कोगजल बोन्स के नाम से जानते हैं, या नितंब अस्थी के नाम से यहाँ पर जानते हैं, या फिर इसी को हम सभी किस नाम से जानते हैं, तो लिखिएगा, इसी को हम सभी हिप्स बोन्स भी कहते हैं, हिप्स बोन्स भी कहते हैं, यानि कुलहे क कि पुलहे कि हड्डियां, कुलहे की हड्डियां भी इसको हम यहां पर कहते हैं, क्योंकि यही क्या काम कर रहा है? यही काम कर रहा है हमारे पैरों को, हमारेCaricley iskelleton, यानि आक्ष़कमकाल से जोड़ने का, ठीक है? तो कितनी हड़ी हो गई? एक और दो, ठीक? यहाँ पर आपने क्या देखा? कि टोटल आपको दो हड़ीया यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, ठीक? तो अगर आप नौर्मे दोर पर देखें, तो आपने क्या-क्या यहाँ पर समझा, आपने यहाँ समझा, कि अगर आप गिल्डल्स यानि की मेखलाओं के बारें बात करेंगी, तो टोटल 6 हड़ीया है, जहाँ पर अंश मेखला की 4 हड़ीया होती है, वही पर ही श्रेणी मेखला की 2 हड़ीया यहाँ पर होती है, और टोटल कितनी हो गई यहाँ प चल्ली बताओं यहां पर जान निकाल दी मैं पूरी स्कलेठन की तुम्हारे लिए तो अपनी जान में निकाल दे टीचर है आपने कंपू को की बेंड बजा दी हाँ विचारई के पैर गिर गया नेचे ठेक है उठा लेते हैं चलो यहां तक कोई दिख कर दे कोई परेशानी ह है तो बताओं कोई परेशानी नहीं है यहां तक ठीक है सब कुछ अच्छे से समझ आया है ओके अब यहां पर हम नेक्स पॉइंट की और बढ़ते हैं कोई दिक्कत तो नहीं है ना यहां तो चोपक की बार ठीक तो जो आपके यहां पर बोन्स थे हड्यां थी कंकाल तंत्र था वो खतम अब हम यहां पर बात करेंगे जॉइंट के बारे में अब यह जो सारी हड्या होती है वो किसी ना किसी जॉइंट से तो यहां पर लगी जोईंस के बारे में, इसके उपर कौई एक नीमे को बतेला कहते हैं बताया था भी घुटने के हट्डु को पटेला कहते हैं अब गुटने की हड्डी को ही खटोरी कहते हैं अब जोईंस के यहां नहीं होते हैं, कैसे होते हैं, उनके बारे में हम लोग यहां पर पढ़ेंगे. तो सबसे पहले आप लोगों को यह यहां पर कुछ चीज़ें समझनी पढ़ेंगी, कि जो भी हमारे joints होते हैं, उनका काम क्या होता है? तो एक हड़ी को दूसरे हड़ी से जोडने वाला और उसी को हम सभी joint के रूप में यहां पर जानते हैं. नॉर्मली अगर हम joints को देखें, तो यहां कितने प्रकार के होते हैं? बहुत, अलग-अलग तरह के पढ़े होंगे आपने. पर उनको मुख्य तीन तरीके से ही हम लोग यहां पर जानते हैं, तीन तरीके से बाट करके हम सभी उसको यहां पर पढ़ सकते हैं. तो सबसे पहले अगर आपसे पुछा जाए कि यहां बताओ कि joints के कितने प्रकार होते हैं, तो आसा करना तीन तरह के यहां होते हैं, तीन प्रकार इसके यहां पर होते हैं, अब यह कौन-कौन से होते हैं, तो number first, सबसे पहले आपका आता है fibrous joints, ठीक है, सबसे पहले क्या आत आपका यहां पर fibrous joints अब जब कभी भी आप fibrous joint के बारें बात करें तो इसे हिंदी में हम अचल जोड के नाम से जानते हैं किस नाम से अचल जोड के नाम से जानते हैं और साथ में आपको ध्यान में रखना है कि यह जोड होता है यह अचल क्यों है क्योंकि यह हिल डूल नह ही सकता तो इसका जो हिंदी में नाम प्रिछलीत है वह ज्यादा तर अचल जोड़ नाम फेमस है इसका और यहां कौन सा जोइंड कहलाता है फीबरस जोइंड जोगी इम्मूविबल है अचल है गती नहीं करता है कहां पर पाये जाएगा अभी बताऊंगी पहले सुनों ठीक ह दूसरे नंबर पर आता है cartilagious joint और तीसरे नंबर पर आता है synovial joint जिसे स्कलेश जोड भी कहा जाता है पर हिंदी मीडियम वाले बचे ध्यान रखेंगे synovial शब्द ही याद रखेंगे कौन सा synovial शब्द आप लोगों को याद रखना पड़ेगा ठीक है तो सबसे पहले हैम आपके एकशाम में पुछा यह बताओ कि joints का क्या काम होता है आंसर एक खडी को दूसरे खडी से जोड़ना ताकि हमारी हड़ी हमारा जो शरीर है वो एक जगह से दूसरी जगह गती कर सकते इसी लिए joints होते हैं क्त्ते प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के उते Shift क्या-क है उसको आप सभी हिंदी में कई पर उपास्थी जोड भी उपास्थी जोड भी कह सकते हैं पर ध्यानकना एक्जाम में जो इंग्लिश का जो नाम होता है उसी के उपड़ ज्यादा प्रश्ण हुझा जाता है ठीक है चलिए मानल का पटेला अगर तूट गया तब कैसे करेंगे तो फिर सर्चरी होती है ठीक है बोन सर्चरी होती है और अगर पूरा ही चक्ना चूर हो गया है तो उसकी जगा आपने सुना होगा ना कि अलग रॉड लगाए जाते हैं सारी चीज़ें स्टील लगाई जाती है वही सब हो अब डेली आपको याद करना पड़ेगा स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको फील होगा कि क्या ही हम इसको याद कर रहें पर एक बार अच्छे से लिख लिख के याद करो हां एक चीज़ और बताना चाहते हूं कि बच्चे कहते हैं कि ऐसे नाम होते हमें याद नहीं हो एक समान होता है अगर आप 20 बार पढ़ोगे तब कोई चीज़ आपको याद होगी उससे बहतर है एक बार अच्छे से अपने हाथों से उसको लिखो और अगर आपने लिख करके पूरे मन लगा के बोल के लिख करके अगर आप याद कर रहे हो ना तो 20 बार पढ़ना और ए अब तक याद रहेगा लेकिन हां अगर उसको दुबारा पढ़ते हो ना तो सारी चीज़े फिर से एकदम जैसे चलती है ना ऐसे दिमाग में पिक्चर से चलने लगेगी याद रहेगा हर चीज़ आपके एक चीज याद रहेगी अगर आपने उसको अपने हाथों से लिख विए तिन महीने का समय बहुत है बहुत अच्छे से अप में अच्छे Τरीके से ठीक है चलो क्या होगि राजा राजा कह रहे हैं कि मैम आपने ली बात नहीं सुनती हूँ बताओ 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 सबकी बाते सुनती हूँ चलो अब एक एक करके हम पढ़ना शुरू करें ठीक है फिर बाते भी करते रह जाएंगे हम सभी यहापर ठीक है देखो बेटा मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ यह जो ट्रिक्स वगरा करते हैं यह मेरे को ऐसा लगता है कि शॉर्टकट में खेलते हैं दूसरी चीज़ अगर मैं ट्रिक्स के अगर आपको बात कहूं तो अगर मानलो कि आपने ट्रिक से याद किया और एक्जाम क ट्रिक की भूल गया तो यह ट्रिक्स की चक्कल बात रहा करो ठीक है चला है मैं बोन्स चटक्ति की हैं ओके आपकी जो बॉन्स वो कमजोर है और दूसरा वात दोश बढ़ गया अगर आयूरवेद में बात करें इसका मतलब ही होता है कि आपके बॉन्स में जो काविटी है खाली हो रही है जिन में वायू जादा बढ़ रही है और आपने देखा है कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो देखा देखी जैसे मम्मी पापा इस तरह की से उंगलियां चटका रहें तो बच्चे भी इस तरह से करने लगते हैं तो यह चीज़ें नहीं करने चाहिए ठीक बहुत पास नहीं होता है तो हर चीज़ें लगती है तो इसलिए मैं आपको यहां पर बताऊं कि आपको थोड़ी महनत तो देखो करने पड़ेगी आप लोग को लिख लिख करके याद करना पड़ेगा साई चीज़ी करना पड़ेगा ठीक है चले अब आगे बढ़तें ने कहां पर पाए जाते हैं तो कल की क्लास में जब मैंने आपको कपाल के बारे में पढ़ाया था कपाल मतलब जो हमारा क्रेनियम है कपाल है जिसके अंदर हमारा ब्रेन कैसा होता है अंदर स्टोर होता है सुरक्षित रहता है ठीक है तो जब हम अपने कपाल के बारे में बात क तो अगर आप नॉर्मली तौर पर देखें तो जो टाइल्स होती है वह एक के बाद एक लगी हुई होती है तो बिल्कुल इसी तरीके से अगर आप इन आठ हड्डियों को देखते हैं तो यह आठ हड्डियां भी टाइल्स की तरह आपस में चिपक करके रहती हैं अगर आप अपने कपाल के बारे में यहां पर भाग करते हैं तो सबसे पहले आपके एक्जाम में पुछा जाता है कि fibrous jones यहां पर पाई जाती है तब आपको answer करना है कि जो cranium bones होती है यानि कपाल की हड़ी जो होती है उसमें आप देखेंगे कि यहाँ पाई जाती है तो एक हड़ी से दूसरी हड़ी के बीच में आप क्या देख रहे हो यहाँ पर कि कुछ स्टीच सा लगा हुआ है टाके सा लगा हुआ है Fibrous टाके से लगे हुए होते हैं, तन्तू के टाके से लगे हुए होते हैं और जो दो हड्डियों के बीज में, जो जोड यहां पर आपको देखने के मिलता है, वो है Fibrous जोड और यह कैसा होता है? अचल होता है, यह movable होता है, यह hill dual नहीं सकता है और इसी वजह से यह बिल्कुल एक जगह इस थिर यहां पर बहते हैं तो question कैसे बनेगा? Fibrous joint यानि अचल जोड कहां पर पाया जाता है answer हमारी खोपड़ी में पाया जाता है, खोपड़ी में कहां पर? cranium bone, कपाल की हड़ियों के बीच में यहां पाया जाता है यानि एक हड़ी, दूसरी हड़ी से एक किस जोड के माध्यम से यहां पर जुड़ी हुई है तो answer करना Fibrous joint यानि अचल जोड के माध्यम से यहां जुड़ी हुई होती है चीक है बच्चों? लिया रहा है? चलिए अब next point की और हम यहां पर बढ़ते हैं अब हम बात करेंगे यहां पर cartilageous joint के बारे में जो दूसरे number पर था cartilageous अब सबसे पहले हम यहां पर समझते हैं कि सारे जोड होते हैं वो ऐसे तो नहीं होंगी अचल तो नहीं होंगी कुछ ऐसे भी जोड होते हैं कुछ ऐसे भी joints होते हैं जो हलका सा, हलका सा मूव कर रहे होते हैं, पूरे फ्रीली तरीके से ने, हलका सा मूव कर रहे होते हैं, ठीक है, जिसकी वज़े से हमारा जो शरीर है, वो अच्छे से हिल डुल सके, ठीक है, अच्छे से अराम से हिल डुल सके, ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं fibrous joints हो गया cartilages joint के बारे में अब जो भी हमारा cartilages joint होता है उसमें सबसे पहले हमको यह समझना है कि जो भी हमारी bone होगी वह पहले cartilage से जाकर के जुड़ेगी और cartilage क्या होता है उपास्थी तो दो हड्डियों के बीच में उपास्थी भरी हुई होगी और तब वो दो हड्डियां आपस में जुड़ रही होंगी और उसी को हम सभी यहां पर क्या कहते हैं उपास्थी हड्डी उसको हम यहां पर कहते हैं जिसका सबसे बड़ा example क्या होता है कि अगर हम अपने read की हड्डी को देखते हैं तो read की हल्डी में जो वल्टी ब्री होती हैं दो कशे रुकी के बीच में तो आगर आपसे कभी पुछ जाए कि जो fibrous joint होता है, वो कहां पर पाया जाता है, तब answer करना दो कशेरुकी के बीच में पाया जाता है, अभी जो कशेरुकी होती है, ये कहां पर होती है, तो मैंने आपको बताया था कि जब हम अपनी read की हड़ी को देखते हैं, तो हमारा जो vertebral column है, यानि कि जो मेरु डंड है, वा किस से बना हुआ है, बहुत सारी कशेरुकी से बना हुआ है, बहुत सारी कशेरुकी जो आपस पर जोड़ी हुई है, उनसे बना हुआ है, और total कितनी कशेरुकी हैं, तो answer आपको करना है 33, कितनी है, 33 है, इनके एक वर्टीप्री को देख रहे हैं और दूसरी वर्टीप्री को देख रहे हैं तो इनके बीच में कुछ उपास्थी यानि काल्टिलेस जुड़ा हुआ है और फिर यह दोनों हट्णियां आपस में जुड़ रही है और इसी तरह के जो जोड होते हैं उनको क्या कहा जाता है उपास्थी जोड यानि cartilagous joint कहा जाता है, आई बास समझ, यहां तक बास समझ आ गई है, ठीक है, सुलो, बेटा पहले अभी तो पढ़े लो, ठीक है, मैं अगर बाद में याद नहीं रहा तो क्या करेंगे, तो कुई बात नहीं, तब की तब आपको मैं बताती हूँ, अभी कल की क्लास नहीं किये थे आप, अगर नहीं किये थे तो पहले कल की क्लास करो, कल मैंने समझाया है, सारा detail में समझाया है, बहुत अच्छे से explain करकर के, तो बेटा देखो, जो भी क्लास आप करोगे ना, तो आपको पिछले क्लास का एक बार revise तो देखो करना पड़ेगा, ब मैंने आपको क्या बताया था, कि जो हमारी read की हड़ी होती है, जो vertebral column होता है, अगर आप उसको देखें, तो वहाँ पर केवल एक हड़ी नहीं होती, बहुत सारी छोटी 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 बहुत सारी vertebris से मिलकर के हमारा मेरू दंड बनता है, यानि vertebral column बनता है, जहा आप 33 कशेरुकी होती है, ठीक है, और हड़िया कितनी होती है, 26 होती है, तो अगर आप इन 33 vertebris को देखते हो, यानि 33 vertebris, 33 कशेरुकी को देखते हो, तो यहा दोनों, जैसे 30 जो है, 1, 2, 3, 4, तो एक जो कशेरुकी है, वह दूसरी कशेरुकी से, किसके माध्यम से जुड़ के माध्यम से यहाँ जोड़ी हुई होती है ठीक है clear है अब आप समझाई ओके अब next point के और यहाँ पर हम बढ़ते हैं next जो हमारा example होगा वह कौन सा बनेगा next बनेगा हमारा pubic bones next हमारा क्या बनेगा यहाँ पर जो हमारे pubic bones होते हैं यानि जिसको आप कह सकते हो कर्धनी की हटियां कर्धनी की अस्थियां और जो कर्धनी की अस्थियां होती हैं इनको आप सभी और किस नाम से जान सकते हो प्यल्विक गिर्डल यानि श्रेनी मेखला अब जब कभी भी हम pubic bones यानि कर्धनी की अस्थियां के बारे में बात करेंगे या प्यल्विक गिल्डल यानि आप लोगों को यहां पढ़ाया था ठीक है यह आपका क्या है यहां पर हिप्स की हड्डियां और उपर की तरफ अगर आप देखें यहां पर तो यह क्या है आपकी कर्धनी की हड्डियां ठीक है तो अगर आप यहां पर देखो तो एक हड्डी दूसरे हड्डी से किस माध्य से जुड़ी हुई है तो आंसर करना एक हड़ी दुसरे हड़ी से यहाँ पर cartilagious joint के माध्यम से जुड़ी हुई है और इसी को हम करधनी की हड़ियां भी कहते हैं इसी को हम pubic bones भी यहाँ पर English में कहते हैं ठीक है आप लोगों ने देखा होगा एक बात समझना आप लोगों को पड़ेगा कि अगर हम महिलाओं के बारे में बात करते हैं तो महिलाओं में यह जो cartilagious joint होता है ठीक है और यह जो हड़ियां हमारी होती है उसके बीच का जो distance होता है वह थोड़ा जादा होता है वह थोड़ी दूरी यहाँ पर जादा होती है जबकि पुर्षों के अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो distance यहाँ पर देखने के मिलता है वह कम होता है इसी वज़ए से अगर हम नौर्मली किसी फिजिक के बारे में बात करते हैं किसी की शाररिक बनावट के बारे में बात करते हैं तो जो लड़कियां होती है या महिलाएं होती है उनमें hips वाला area थोड़ा सा wide थोड़ा सा चौड़ा होता है जबकि पुर्षों के अगर हम बात करें तो पुर्षों में जो hips वाला हिस्सा होता है, वो थोड़ा सा कम चोड़ा होता है, और ऐसा क्यों होता है? इसलिए क्योंकि just इसके उपर ही यहाँ पर अगर आप देखो तो गर्भाशे की इस्थिती बनती है, ठीक है? और आप सभी को पता है कि गर्भाशे इस्थियों में पाया जाएगा, जब कभी भी delivery होती है, यानि प्रसव होता है, जब बच्चे को यहाँ पर इस दुनिया में पैदा किया जा रहा है, तो इसी मार्ग के द्वारा, यानि इसी के उपर की तरफ ही वजाएना, योनी वाला हिस्सा दिखाई देगा, यही वाले हिस्से में, ठीक है? और उस टाइम प तरफ deliver हो सके, प्रसव हो सके, ठीक है? तो हमेशा ध्यान रखिएगा, कि अगर हम यहाँ पर बात करें, तो जो हमारी pubic bones होती है, या जिसको हम यहाँ पर कह सकते हैं कि दो hips के बीच का जो हिस्सा होता है, या फिर कह सकते हो, यहाँ पर pubic bones कह सकते हो, वहाँ से, वहाँ पर सभी को, अब next point की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं, और क्या यहाँ पर examples हो सकते हैं, रुकिया, अब next और क्या हो सकता है, यहाँ पर, करदनी हो गया, कशेरी की हो गया, हाँ, next एक और चीज़ important है, वो मैं आपको बताते हूं, next आपका point बनता है, उसको काम करते हैं, यहाँ पर अलग से, next आपर बताएंगे, कि कल की class मैंने आपको बताया था, कि हमारे पास यहाँ पर एक क्या है, मेरू धंड है, ठीक है, मेरू धंड के सामने की तरफ, आगे की तरफ, आपको यहाँ पर क्या दिखाई देता है, तो answer से करना, यहाँ पर हमको उरोस्थी, यानि उरोस्थी मतलब क्या हो गया, sternum यहाँ पर दिखाई देता है, जिसको हम tie bone कहते है, chest की हड़ी, या chest bone या breast bone कहते है, ठीक, फिर मैंने आपको क्या पढ़ाया था, कि पीछे की तरफ से यहाँ पर क्या आ रही होती है, इस तरीके स रिप्स आती है, पीछे की तरफ से यहाँ पर आप देखेंगे, इस तरीके से रिप्स आ रही होती है, रिप्स मतलब आपकी जो पसलियां है, वो यहाँ पर आ रही होती है, पर जो पसलियां होती है, वो यहाँ पर जोड़ रही है, इस टर्नम में आ करके जोड़ रही है, तो जब वह जुड़ती हैं, तो किसके माध्यम से जुड़ती हैं, तो आसर करना उपास्थी के माध्यम से जुड़ती हैं, किसके माध्यम से, यहाँ पर आपको बहुत सारी उपास्थी, यानि कि कार्टिलेज आपको यहाँ पर दिखाई देगा, तो यहाँ पर जो आपको दिखाई देता है, उस joint को भी हम सभी क्या कहते हैं, cartilages, joint के रूप में यहाँ पर जानते हैं, ठीक है, आप जब कल जिसने class नहीं की होगी, उसको आज थोड़ा सा tough लग रहा होगा, पर tough नहीं है, ठीक है, बस आप simple यहाँ पर ध्यान रखे कि अगर हम बात करें, तो sturnum, यानि उरोस्ति, यानि वक्ष की जो हड़ी है, उनके बीच में यहाँ joint आपको दिखाई देता है, ठीक है, यहाँ तक बास समझा गई है, ठीक है, 12 pairs में होती है, ठीक है, 12 pairs में होती है, ठीक है, बहुत अच्छी, 12 pairs में होती है, ओके, तो अगर हम यहाँ तौफी बिन ठीक है, कोई नहीं, तो बिटा हमेशा ध्यान रखना कि जो हमारा rips होता है, वो 12 जोडियों में होती है, टोटल 24 हड़ियां आपको यहाँ पर दिखाई देती है, और यहाँ पीछे की तरफ से आपके रीड की हड़ी की तरफ से आगे की तरफ आएंगी, और जो sternum होता है, यानि कि जो हमारी उरोस्थी होती है, उससे आके जुड़ती है, तो किसके माध्यम से जुड़ रही है, cartilages joint के माध्यम से जुड़ रही है, तो यहाँ पर जो प्रशना आता है, यह आता है, कि यहाँ बताईए, कि जो यहाँ cartilages joint है, यह जो उरोस्थी जोड़ है, यह कहा कहाँ पर पाई जा रहे हैं तो number first सबसे पहले जो हमारी दो वर्टीब्री होंगी हमारी जो दो कशेरुकी उनके बीच में यहां पाई जाती है झा और और कहां पाई जाएंगी जो हमारी hips bone हूती हैं जिसको हम pubic bone भी कहते थे मिलना pubic bones मतलब hips का निचला हिस्षा थो एक hips का निचला हिस्था जिसको करधेनी heidi कह रहे हैं या pubic bone कह रहे हैं तो 2 pubic bone जहां पर आपसे मिल रही है वहां पर यहां पाई जाएगा इस तरह का Joint पाया जाएगा ठीक है जो की प्रसम में भी मदद करता है ओके, next point आपका बनेगा और कहां पाया जाएगा, तो आपकी जो पसलिया है और जो उरोस्ती है, यानि आपका जो chest bone उनके बीच में भी यह joint पाया जाता है, ठीके बिचों, आई बार समझ, ओके, अब next point की ओर यहां पर बढ़ते हैं, अब हम यहां पर बात करेंगे synovial joint के ब आप सब्क जोएंट के बारें बात करो, तो यहां काफी जादा important है, और साथ में यह भी ध्यान में यहां पर रखना है, कि यहां जो joint होता है, ठीके? यह कैसा होता है? freely, movable होता है, कैसा होता है? स्वतंत्र, स्वतंत्र, गतिमान होता है या गतिशेल होता है, ठीके? इसका क कि जब हम अच्छल संधी के बारें बात कर रहे थे fibrous joint के बारें बात कर रहे थे तो जो fibrous joint था वो बिल्कुल कैसा था आपस में चिपका था उसमें कोई movement नहीं दिख रहा था काल्टी लेजिस्ट की अगर हम बात करें तो जैसे रीड की हड़ी को अगर आप देखो दो कशेरुकी के बीच में है तो आप थोड़ा बहुत मूव कर सकते हो बहुत फ्रीली तरीके से मूव नहीं कर सकते हो ठीक है लेकिन अगर आप साइनोवियल च्वाइंट के बारे में बात करते हो जिसको हम freely movable कह रहे हैं इसमें आप देखोगे कि स्वतंद्र तरीके से एकदम खतरनात तरीके से हां पर आपको गती होता हुआ दिखाई देगा जैसे कि आप लोगों ने कंदुख खली का संधी के बारे में सुना होगा वो किसका एक्जामपल है किसका उधारन ह वो यहां पर साइनोवेल जॉइंट का ही उधारन है तो अगर आप कंदुख खली का संधी बॉल एंड सॉकेट जॉइंट के बारे में सुना होगा अभी मैं पढ़ाऊंगी इसके भी अलग-अलग प्रकार है तो वो आपके कंदे में हैं आप देखो अपना कंदा इस तरीक से मूव कर सकते हो पीछे मूव कर सकते हो इस तरीके से मूव कर सकते हो कर सकते हो ना तो जब आप साइनोवेल जॉइंट के बारे में बात करोगे इसके भी अपने अलग-अलग प्रकार है और यहां कैसे होते हैं फ्रीली मूवेबल स्वतंत्र गतिमान यह हो रहे हैं बहु तो इतना इंपोर्टेंट क्यों है क्योंकि सबसे पहले एक हड़ी यह है ओके बच्छों दूसरी हड़ी यह है चीक है अब दो हड़ी अगर आपस में जूड़ रही है वो गती कर रही है बड़ी स्वतंतरूप से कहीं भी घिस तो क्या होगा घिस जाएंगी न हड़ीयां कैस तो आप क्या देखते हैं कि उसके कलपूर्जे कई बार घिस जाते अंगर बहुत जधा चल रही है वही है या मशीन बहुत चाल हो तो वहां कैसे होते होते हैं उसके जो कलपूर्जे तो बिल्कुल उसी तरीके से अगर हम बात करते हैं साइनोवियल जॉइंट में जहां पर दो हड़ियां आपस में मिली बहुत अच्छे तरीके से गती कर रही हैं तो आपस में घिस जाएंगी आपस में रवणने लगेंगी तब वहां पर क्या देखेंगे कि एक हड़ी दूसरे हड़ी के बीच में कुछ खाली जगह जहां पर रहेगी वहां पर भरा होगा कुछ फ्यूल यानि कि कुछ फ्लूड भरा होगा कुछ द्रव्य पदार यहां पर भरा होगा और यह जो द्रव्य पदार यहां पर भरा होता है उसको हम साइनोवियल फ्लूड कहते हैं साइनोवियल द्रव्य कहते हैं ज और जब दादी, दादाजी को, बड़े मम्य पापल लोगों को रेखा होगा ना, कि अरे बहुत पैर दर्द हो रहा है, हड़ी घिस गई है भाई, है ना, तो कई लोग जो थेला शाप डॉक्टर होते हैं, वो क्या कहते हैं, कि भाई यहां पर जो हड़ीओं के बीच में हैं, वो क्या हो गई है आपस में रगड खा गई है और यहाँ पर जो पानी होना चाहिए था वो सूख गया है इस तरी के से भी भूलते हैं पर ऐसा नहीं है यहाँ पर क्या होता है कि जो साइनूबल भी यही हो रहा है तब तो दिक्कत वाली बात है ठीक है तो मैंने आपको क्या बटाया कि यहाँ पर दो हड्डियां हैं दोनों हड्डियां आपस में रगड ना खाएं इस वज़े से यहाँ पर कुछ फ्लूड कुछ द्रव्य भरा हुआ होता है और जिसको कहते हैं साइनोव काफी आ सकते हो काफी freely movable होते हैं स्वतंत्रोप से गतिमान वह होते हैं और उन्हें हम साइनोविल जॉइन्ट यहाँ पर कहते हैं ठीक है यहां तक बार चलो अब नेक्स्ट पॉइंट हाँ योगा करना चाहिए ठीक है नेक्स आपका पॉइंट यहाँ पर बनता है उसको यहाँ पर देखते हैं अब जो साइनोविल जॉइन्स होते हैं उसके भी अपने अलग-अलग प्रकार होते हैं बहुत अलग-अलग प्रकार होते हैं कोई कहते हैं कि 6 प्रकार है कोई कहते हैं साथ प्रकार है कोई कहते हैं 5 प्रकार है पर प्रकारों के उपर मत जाओ क्यों जो जौइंट होता है यानि कंदुख-Thandelika संधी जो जुआइंट होता है वह पर काहां पर पाया या कंदुख-Thandelika हो संधी कहां पर पाई जाती है इस तरह से कोश़न आपका पुछता है जिसको हम क्या गरते हैं wall and socket joint अब इसका क्या मतलब हो गया आप सब इने ओखली देखिए ओखली गाउं में देखा होगा आपने मूसल या ओखली ठीक है या फिर घर में अद्रक कूटने वाली छोटी से भी ओखली आती है जिसमें आप क्या देखोगे इस तरीके से एक चैंबर होता है और इसे तरीके से इसमें कूटने वाला होता है इस तरीके से आपने बैद्दि लोगों को भी देखा होगा वो जो काड़ा में या कुछ पीस्तें हैं है किसी तरीके से पिस्ते हैं तो इसे हम कहते हैं कंदुख खली का संधी जहां पर आप क्या देखोगे कि एक जो हड़ी होती है वो कुछ इस तरीके से होती है कैसे कि लोगे लाया है कि एक जो हड़ी होथी है वो कुछ इस तरीके से होती है एक और जो दूसरी हड़ी होती ही वो कुछ इस तरीके चाहिए ताख गडुनी की जैसा है इस बाहँ आपन उसके ओपर ये बॉल आकर कर यह जैसे बैठी जा और अच्छे से यहां move करें, ठीक, तो इसे हम क्या कहते हैं कंदुक, खली का संध्धी, कंदुक खली का संध्धी ठीक है बच्छों, अब यहां पर दूसरा question आता है कि जो ball and socket joint है यानि कंदुक खली का संधी है, वो कहां कहां पर पाई चाहती है और यहां से आपका portion बनता है, तो यहां पर आपका आएगा इसका example है shoulder or hips, यानि कंधे और कुलहे की हड़ियां या जोड, ठीक है, तो अगर आप लोगों से कभी यहां बोला जाए, कि यहां बताइए कि कंधु खली का संधी कहां पर पाई जाती है, तो answer करना, कुलहे और जो notes में मिलेगा ही, बर आपको यहां पर जो question जहां से बनेगा वो ध्यान रखना है, कि normally अगर प्रश्य कुछता है कि wall and socket joint किसका example है, साइनोवियल joint का, और इसका उधारन क्या है, तो answer करना है कंधे का जोड और कुलहे का जोड, ठीक है, बस इतना आपको यहां पर ध्यान में कि उतना है, चलें को. अब आगे बढ़ते हैं next point, अब हुम यहांपर next question के उरबढ़ते हैं, next joint is, जहां से question आपका बनता है, वो है hinge joint, जिसे हम काज संधी कहते हैं, या फिर कई बार इसे हम कबजा संधी भी कहते हैं, कबजा संधी भी हम इसे यहां पर कहते हैं, ठीक है? अ और यहां किस तरह की होती है तो कंदुखली का संधी यानि कि जो आपका ball and socket joint था उसमें आपने क्या देखा कि freely तरीके से बहुत अच्छे से move कर दिये सभी direction में सभी अच्छे तरीके से लेकिन hinge joint के अगर हम बात करें तो इसमें आप क्या देख सकते हो अपनी कुहनी देखो और इस तरीके की गती जैसे एक कपाट की गती होती है एक valve की गती होती है बिल्कुल इस तरीके से जो आपको movement यहां पर दिखाई देता है उसे हम कब्जा संधी काज संधी या फिर hinge joint हम यहां पर कहते हैं जहां पर जो movement है वह एक ही dimension में हो रहा है एक ही दिशा में यहां पर हो रहा है तो इसके उधारण क्या-क्या होगे यह जोड कहां कहां पर पाया जा रहा होगा तो आइसा करना क कुहनी का जोड घुटने का जोड उंगलिया और पैरों की उंगलिया उन में आगर आप देखें तो यही आपको देखने के लिए मिलेगा ठीक है तो एंड़ी मतलब क्या होगा आपके कुहनी तो वहां पर आपको कब्जा uno हमें अपकर आप dirत देखने के मिलेगा या करो, करो, पैर ऐसे करके देखो, ठीक है, इसी तरीके से उंगलियों की अगर हम बात करें, तो उंगलियां भी आगे, यहाँ पर अगर आप देख रहे हो, सामने की तरफ, यह आगे की तरफ ही जाएंगी, पीछे की तरफ, जाचा जाते नहीं मुढ जाएंगी, और पूरी थो जॉइंड, अब पॉइविट जॉइंड की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, तो पाइविट जॉइंड को कई बार हम खूटी संधी के रूप में भी जानते हैं, क्या खूटी, खूटी संधी के रूप में भी हम इसको यहाँ पर जानते हैं, अब खूटी संधी का क्या मत मतलब है कोटी संधीका यहां पर मतलब होता है दिमाग फिल गया है मैं दो गंटे की क्लास लिया करिए प्लीस मैं देखो कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैं हो गया हो गया बटक क्या हो गया इतनी जल्दी अगर हार मान लोगे तो कैसे चलेगा अगर पढ़ाई नहीं करोगे त दो गंटे का ने देड़ घंटा परियापत है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स आपका आजाता है यहां पर पाइविट ज्ञेंट को हम सभी खूटी संधी के नाम से भी यहां पर जानते हैं अब खूटी संधी का क्या यहां पर मतलब होता है आप लोगों ने सीसा ज जूला गार्डन में देखा होगा एक खुटी सी होती है और इस तरीके से एक लकडी या फिर आप कह सकते हो एक कुरसी यहां पर एक कुरसी यहां पर बनी हुई होती है यहां पर एक बच्चा बाढ़ता है यहां पर एक बच्चा बाढ़ता है और वो कैसे करते हैं इस तरीके से इस तरीके से मूव करते हैं है ना सीसा जूला जिसे का जाता है तो अगर आप यहाँ पर इस तरह के जॉइंट के बारें बात करें तो आप आप क्या दिखोगे कि एक हड़ी अपनी जगा इस्थिर होती है और जो दूसरी हड़ी होती है वह कैसी हो रही है सिसी direction में तो जैसे अगर आप अपनी गर्दन को देखो तो गर्दन कैसी है इधर जारी है फिर सामने हो रही है एसा तो नहीं कि पूरी मुड जा रही है भूर थोड़ी हो पूरी मुड लोगे ठीक है ऐसे हो रहा है ऐसे हो रहा है तो इस तरह क flips आपको देखने के लिए और तो जो हमारे फृस्ट वर्टीब्री थी त एलस और गवरा अक्षिय हो ऑसके काणगूरे उसके बीच में आपको देखने के लिए मिलता है यानि आपका जो सकल है आपकी जो खोबड़ी है और आपके नीचे का जो अक्ष कंकाल है उसको क्या कर रहा है जो हमारा atlas vertebrae है वह क्या कर रहा है यहाँ पर पूरे तरीके से manage कर रहा है तो atlas और अक्ष संधी के बीच में atlas और हमारा जो axis है उसके बीच में आपको क्या मिलेगा private joint यानि खुटी संधी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा आई बास समझे ठीक है clear है चले अब next point के और यहाँ पर बात करते हैं next आता है आपका यहाँ पर gliding joint next आपका आता है gliding joint कि अगर हम सभी gliding joint के बारें बात करें तो gliding joint कहां पर पाया जाता है तो बेटा आप सभी ने आजकल देखा होगा कि adventure बहुत ज़्यादा लोग करते हैं पहले भी करते थे अभी भी करते हैं तो जैसे पैरा gliding का नाम आपने सुनाओगा पैरा ग्लाइडिंग में क्या करते हैं कि लोग एक बड़ा सा बलून लेते हैं या फिर उड़ने के लिए जो बैलून्स आते हैं वो लेते हैं और बहुत तेजी से दोड़ते हैं और फिर किसी पहाड से छलांग लगा देते हैं थोड़े कि ताइम बाद उनका जो पैरासूट होता है वो ओपन हो जाता है और फिर वह ग्लाइडिंग करते हुए नीचे उतर जाते हैं तो जब हम ग्लाइडिंग करते हैं इसका मतलब उस टाइम पे जो फ्लेक्शन फोर्स है वह क्या है नहीं ना के बराबार है ठीक है तो ग्लाइ के विट्धिखों को देखो तो जब मैं कुछ दो पर नीचे कर लें लुट्गाtal लेते ते और यहां विल्य मैंने घ्झाय के ईसे लोगों आते हैं लोग ऐसा करते थे बचपन में उनकी में बात बता रहे हैं आप लोग मत करना ठीक होगी भी नी क्योंकि अब तो हड़ी काफी मजबूत हो चुकी है और स्टेबल हो चुकी है तो ग्लाइडिंग जॉइंट के गर हम बात करें तो जो हमारी कारपल्स होते हैं कारपल्स का क्या मतलब हो गया जो हमारी कलाई की हड़िया होती हैं उन्हें सभी के बीच में आपको gliding joints यहां पर देखने के लिए मिलेगा कि छोटी छोटी बहुत सारी हड्या एक साथ रह रहेंगी हैं पर एक दूसरे से दूर भी जा रही हैं जैसे आप सभी ने संग्मर्मर के पत्थरों को देखा होगा अगर संग्मर्मर के पत्थ हो तो gliding joint आपको देखने के लिए मिलेगा कि रहेंगी साथ साथ लेकिन एक दूसरे से फिसलती हुई सी वहां दिखाई देती हैं ठीक है तो यहां पर आपको देखना है कि जो glidal joint demo कहां पर मिलेंगी आपकी कलाई में मिलेंगी आपके कारपल्स जो होते हैं उनके बीच में यहां पर दिखाई देंगी ठीक है तो इस चीज़ को ध्यान पर रखना है चलो अब next point की और यहां पर बढ़ते हैं next 요 आपका आता है वो है subtle joint next आपका क्या आता है subtle joint यानि काठी का जोड़ अब subtle का क्या मतलब होता है आप लोगों ने देखा होगा कि movies में देखा होगा या आप लोगोंसे काफी सब्समारी पीठ में इस तरीके से काठी लगी हुई होती है, सडल लगा हुआ होता है, जिसमें पैर फसा करके ही कोई यहां पर बैठता है, पैर इस तरीके से फसा करके लोग बैठते हैं, ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं सडल और हिंदी में हम क्या कहते हैं काठी, ठीक है, तो जब गोड़े के उपड़ बैठ रहा है तो उसका जो पैर वॉला हिस्सा है वो फिक्स रहता है लेकिन जब घोले में वहार दोड लगा रहा है तो कमर के उपर वाला हिस्सा इस तरीके से हिल रहा होता है जबकि पैर वाला हिस्सा stable है लेकिन कमर से उपर का पूरा हिस्सा इस तरीके से इस तरीके से आपने देखा नहीं अगर हम यहाँ पर देखें तो subtle joint का क्या मतलब हो गया? subtle joint का मतलब हो गया कि एक हड़ी जो है वो अपनी तरफ इस्थिर है लेकिन दूसरी हड़ी जो उसमें फसी हुई है वो आगे पीछे इस तरीके से जा रही है तो यहाँ पर अगर आप अंगूठे के बारे में बात करते हो तो अंगूठे का जो निचला वाला हिस्सा होता है उसमें आप देखो कि इस तरीके से आप इस तरीके से आप मूव कर सकते हो तो अंगूठे वाले हिस्से में या अंगूठे की जो हड़ी यहाँ पर होती है इस तरीके से, उसके अगर आप बात करें, तो नीचे से तो move कर सकता है, लेकिन यहां से नहीं move कर सकता है, यहां से सिर्फ उपर वाला हिस्सा इस तरीके से move करता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, कि अंगूठे के अगर हम बात करें, तो अंगूठे में जो आपको हड़ियों के इच में जोड दिखाई देगा, वह क्या कहलाएगा, subtle joint, यानि काठी का जोड यहाँ पर दिखाई देगा, तो बस आप इतना याद कर ले ना, कि subtle joint कहाँ पर दिखता है, thumb, अंगूठे में यहाँ पर दिखाई देता है, अब next जो आपका आता है, यह नए तरीके का है, बहुत कम कुस्तपों में आपको दिखाई देगा, और वो है इलिपॉसस joint, इलिपॉसस joint कहाँ पर दिखाई देता है, तो आपको आंसर करना है, कि यहाँ भी fingers में दिखाई देता है, या भी अंगली में यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक है, तो इस चिसको यहाँ पर जान में आप रखेंगे, ठीक है बच्चों? भूद, अच्छा चीक है, मैं मेरा नेट खितम होने वाला है, ओके, मैं पैर की बोन्स कभी कभी, चूँचू करती है, ऐसा क्यों है? देखो बेटा, पैर की जो हड्या होती है, वो चूँचू क्यों करती है? अब चूँचू तो नहीं पता, लेकिन कई बार कट कट इस तरीके से बज़ती है, वो इसी वज़ए से होता है, कि जब लाक्टिक असिड बहुत बढ़ जाता है, तो जोइंट्स में आ जाता है, तब भी ऐसा होता है, है ना, तो में यही रीजन होता है, कि लाक्टिक असिड बढ़ जाता है, ठीकी बच्चों, ठीक है? समझा गए सभी को यहां तक? ओके चलिए इसके बाद मैंने कुछ important points भी आप लोगों के लिखवाए हैं इसको जल्ली से एक बार हम लोग पढ़ लेते हैं ठीक है फिर ये chapter फुरा खताम हो जाएगा कल आपका test लोगी मैं ठीक है तो कल पूरा जो sclator system है joints है वो सारा सब कुछ आप लोगों को पढ़ना है चलो तो हमारे शरीर में total कितनी हड़ियां होती है तो answer 206 होती है किती होती है 206 हड़ियां हमारे शरीर में होती है जबकि छोटे बच्चों के अगर हम बात करते हैं शिशु यानि infant के अगर हम बात करते हैं तो 300 हड़ियां हमें देखने के लिए यहाँ पर मिलती है next the longest bone in human body अगर आप नॉर्मली तोर पर देखें तो human body की सबसे लंबी हड़ि कौन सी होती है आंसर क्या करना है femur होती है next हमारे शरीर में कितनी muscles होती है तो answer आपको करना है 656 होती है अगर हम अपने दातों के बात करें तो दातों के अध्यन को क्या कहते हैं हम सभी odontology यहाँ पर कहते हैं अब main बात जिसके लिए मैंने यह लिखा उसको यहाँ पर note करें यह बहुत important है अगर आपसे कभी भी यहाँ पूछा जाए कि bones को bones से जोडने वाले जोडने वाले जो tissues होते हैं जो उतक होते हैं उनको किस नाम से जाना जाता है? और आपका अंसर क्या हो जाएगा? कि bone को bone से जोडने वाले ligament यहाँ पर कहलاتे हैं क्या कहलाते हैं? ligament यहाँ पर कहलाते हैं लेकिन अगर आपसे कभी यह बुचा जाए कि यहां बताओ कि बोन को मसल से जोड़ने वाला, यानि अस्थियों को पेशी से जोड़ने वाले टिशू को क्या यहां पर कहा जाता है, तो उसे टेंडोन यहां पर कहते हैं और हिंदी में इसे कंडरा के नाम से यहां पर जाना ज जाता है, तो यह important है, जो कि last page यहों मैंने आप लोगों को लिखे दिया है, तो यह बहुत important है, इस सबसे ज़्यादा प्रस्णह आप लोगों के बनते हैं, तो यह chapter आप लोगों को खतम हो गया, जल्दी खतम हो गया और कल इसकी, इसका जो question answer है उसका मैं test लोगी, तो सभी लोग अच्छे से पढ़के आईएगा शाम को चार बजे आप लोगों को यहां पर आजाना है ठीक है बागी offline कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको यहां क्लास कैसी लगी और विचारा हमारा जो कंकुए इसने बड़ा साथ दिया अब यह कल से नहीं आएगा ठीक है तो ले लेख़ता है तो लगपा लेचा से नहीं पताना है झाल झाल